Hello friends, welcome to my channel. आज मैं लेकर आई हूँ प्रोटीन से भरपूर स्वीट की रेसिपी जो हर किसी के लिए सूटेबल है। यहाँ पे लिए मैंने 150 ग्राम खजूर। खजूर को मैंने गर्म पानी डाल के इसको 20 मिनट के लिए रख दूँगी। और यहाँ पे लिए मैंने 150 ग्राम भुना हुआ मूंगफली। मूंगफली को हम ट्रांसफ़र करेंगे एक मिक्सिंग जार में। इसको मैंने ट्रांसफ़र कर ली है और इसको मैंने पीस ली है। ये आप देख सकते हैं फाइन सा पाउडर बना ली है। और ये जो खजूर हमने रखे थे इसको अच्छे से धो लेते हैं। उसके बाद इसके जो बीज है उसको निकाल के हम खजूर को इसी मूंगफली के पाउडर में डाल देंगे। मैंने सारे बीज को निकाल दिए हैं और खजूर को भी यहाँ सारे खजूर को डाल दी है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने इन दोनों को एक साथ में पीस लिए है। पीसने के टाइम में हमें यहाँ पे कोई पानी या तो दूध का यूज़ नहीं करना है, सिर्फ खजूर और मूंगफली को पीस लेना है। हम हल्का सा दो मिनट के लिए इसको गूँथ लेते हैं इस तरह से थोड़ा सा, और हम इसको दो भाग में भाग कर लेंगे। और ये जो दूसरा वाला मैंने प्लेट लिया था, इस प्लेट में मैंने हल्का सा तेल को इसमें ग्रीस कर ली सी पहले से, ताकि इसमें ये चिपके ना। और इस तरह से मैंने इसको, ये आप देख सकते हैं, रोल बना ली है। और मैंने लिए थोड़ा सा सफ़ेद तिल, वाइट सीसम सीड, और इसको यहाँ पे मैं रफ कर लूँगी, इस तरह से लपेट लूँगी वाइट सीसम सीड में। इसको मैं रखती हूँ दूसरे प्लेट में। और जो बचा हुआ पार्ट था उसको भी हम सेम प्रोसेस फॉलो करेंगे, रिपीट करेंगे सेम प्रोसेस को। इसको भी मैंने बना ली है। और ये है वाइट चॉकलेट सिरप, इसको मैंने घर पर ही बना ली थी। और इसको मैं एक बेलन की मदद से इस तरह से शेप दे रही हूँ। हल्का सा इसकी ये जो सेंटर है इसको इस तरह से मैं दबाते हुए इस तरह से बना रही हूँ। ये हो चुका है। तो मैंने ये वाइट चॉकलेट सिरप को इस तरह से एक थैली में भर ली थी, तो इसको मैं इसके बीचों बीच इस तरह से रख रही हूँ।
और ये डार्क चॉकलेट सिरप मैंने बना ली थी, ये मैंने डेयरी मिल्क चॉकलेट से बना ली थी और इसको भी थैली में भर के इस तरह से मैं इसको डिज़ाइन कर रही हूँ, थोड़ा सा डेकोरेट कर रही हूँ। ये स्वीट बनाना बहुत ही आसान है, ये हर किसी के लिए सूटेबल है। ये बिल्कुल शुगर फ्री है, हम इसमें कोई चीनी का ऐड नहीं कर रहे हैं और इसको मैं इस तरह से डिज़ाइन कर रही हूँ। अब हम इसको फ्रीजर में रख देंगे तीस मिनट के लिए। तीस मिनट फ्रीजर में रखने के बाद ये आप देख सकते हैं ये पूरी तरह से सेट हो चुका है। और अब हम इसको काट लेते हैं। ये खाने में भी बहुत ही टेस्टी होता है और बहुत ही हेल्दी है। इसमें हम कोई शुगर का ऐड नहीं कर रहे, ये बस डेट और मूंगफली से बनाए तो ये बहुत ही हेल्दी है और साथ में टेस्टी भी। वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए। बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिए। ये रेडी है सर्व करने के लिए। Thank you for watching. हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।